यस हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। हम लोग कर रहे थे प्रीवियस ईयर CTET का पेपर वन और पेपर टू। पेपर टू में अभी मैं सोशल स्टडी करवा रहा हूँ। सुबह साढ़े सात आठ बजे मैं वीडियो डाल देता हूँ। आप ग्रुप में जुड़ सकते हैं मुझसे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सभी का लिंक दे देता हूँ, फिर से मैं दे दूंगा। फिलहाल अभी मैं चल रहा हूँ पेपर वन पर EVS के लिए। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ फरवरी 2016 का पेपर है ये, और जो मेरे पास बुकलेट नंबर है वो है बुकलेट नंबर आई। तो जिनके पास होगा आई वो आंसर मिला लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए, मैं kush kumar स्वागत करता हूं आप लोगों का आप ही के इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है IQ ADDA and easy learning. याद रखिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपने चैनल का लिंक, फेसबुक में जो मैंने ग्रुप बनाया है IQ ADDA, वहां जाके सर्च करिए या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देखिएगा, वहां पर मैंने लिंक दे दिया है। साथ ही साथ Telegram, whatsapp group और Instagram का भी मैंने लिंक दे दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख लीजिएगा। मैं आई बटन में लगा दूंगा प्रीवियस ईयर जो भी मैं अब तक करवाया प्लेलिस्ट में जो होता है उसका मैं लिंक आई बटन में डाल दूंगा, आप आई बटन से भी जाकर देख सकते हैं, नहीं तो आप प्लेलिस्ट मेरा विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा, और चैनल पर यदि आप नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि जब भी क्लासेस लूँ आपको नोटिफिकेशन चला जाए, ठीक है। अब दस दिन बचे हुए हैं, ग्यारह दिन बचे हुए हैं, तो लग जाना है, ठीक है, दम से। तो पेपर हमारा है ये क्वेश्चन नंबर 61 हमारा मिलेगा, पर्यावरण अध्ययन फरवरी 2016 का ये सवाल है। <clears throat> तो चलिए सवाल स्टार्ट करते हैं। तो क्या होगा पहला क्वेश्चन हमारा? तो सबसे पहले मैं इधर चेक कर लेता हूं सब कुछ ठीक है, मेरा वायर भी ठीक है और इधर पेन भी ठीक है और वीडियो भी ठीक है। एक रिक्वेस्ट करूंगा स्टार्ट करने से पहले, कोई भी दिक्कत होता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में जरूर करिए, मैं जरूर आंसर देता हूं। जो भी लोग करते हैं मैं आंसर देता हूं, ठीक है। तो वहां पर आप कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूं समय को देखते हुए, ठीक है, काफी टाइम हो जाता है फिर, है ना। चलिए, तो आज फरवरी 2016 EVS का पहला पेपर CTET previous year, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 61 आज का पहला सवाल है, कहता है कक्षा पांच की शिक्षिका एक एल्युमिनियम फॉइल को लेती है और पानी में डाल देती है एवं दिखाती है कि वह ऊपर तैरता है। फिर वह फॉइल को मोड़कर जोर से दबाती है, मतलब निचोड़ती है, और फिर से पानी में डालती है तथा शिक्षार्थियों को दिखाती है कि वह डूबता है। बाद में वह शिक्षार्थियों को यह सोचने और कारण देने के लिए कहती है कि ऐसा क्यों हुआ। मतलब कह रहा है, मान लीजिए ग्लास है, ठीक है, ये हमारा कोई ग्लास है, जा रहा है हमारा, ठीक है। अब इसमें टीचर क्या है कि पेपर फॉइल मतलब सिंपली वो डाल दी तो वो यहाँ पर तैर रहा है वो, ठीक है। अब दूसरी बारी क्या करी, दूसरी बार क्या करी, वो उन्होंने पूरा पूरी तरह से निचोड़ कर और उसे वो डाली तो वो डूब गया।
अब ये सवाल होता है तो फ़र्स्ट अटेम्प्ट में जब वो खुला हुआ था तो वो डूबा नहीं, सेकेंड अटेम्प्ट में वो निचोड़ कर डालने पर बॉल बना करके डालने पर वो डूब गया। अब ऐसा करने पर सवाल यहाँ पर किया जा रहा है, इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए निम्नलिखित में से कौन से प्राकरण, पराक्रमण कौशल का प्रयोग किया जाएगा? तो अब बच्चों से सवाल किया जा रहा है कि ऐसा क्यों हुआ, तो बच्चे क्या करेंगे इससे संबंधित, क्या करेंगे, वर्गीकरण के लिए करेंगे, वो अपना दिमाग लगाएँगे, अवलोकन करेंगे, मापन करेंगे या परिकल्पना करेंगे। जल्दी से बताइए ऐसा क्या हुआ। देखिए इसका आंसर होगा अवलोकन या ऑब्जर्वेशन। वो ऑब्जर्व करेंगे चीजों को, आखिर ऐसा क्यों हुआ। तो वो पाएँगे ऑब्जर्व में कि जो वो उसका जब खुला हुआ था तो उसका सरफेस एरिया अलग था, उसका वॉल्यूम अलग था, ठीक है, लेकिन जब वो, वो डेंसिटी हो गया, ठीक है, लेकिन जैसे उन्होंने मोड़ा निचोड़ा, वो क्या हो गया, डेंसिटी पर उसका फर्क पड़ गया, इसलिए वो डूब गया। तो चीजों को ऑब्जर्व करेंगे वो लोग, ठीक है। सोचने के बाद तो ठीक है, बट बेसिकली यहाँ पर एक टर्म आ रहा है, ऑब्जर्वेशन मैटर करेगा यहाँ पर, क्लियर है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 62 क्या कहता है, एक बात फिर से मैं बताता हूँ, वीडियो स्किप मत करिए, क्योंकि बीच बीच में ऑप्शन के अकॉर्डिंग या क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैं एक्सप्लेन करता चाहता हूं तो वो मिस हो जाएगा, इसलिए स्किप मत करिएगा, ठीक है। चलिए 62 क्या कहता है, यहां पर 62 कह रहा है पर्यावरण अध्ययन के शिक्षा, शिक्षा शास्त्र के संदर्भ में सिवाय डैश के निम्नलिखित सभी वांछनीय अभ्यास हैं। मतलब कह रहा है पर्यावरण शिक्षण शास्त्र में सब कुछ सही है, किसी एक को छोड़ करके अभ्यास के संदर्भ में, या अभ्यास बोलिए या फिर उसे पढ़ने के संदर्भ में, ठीक है, हमारे जीवन से जो जुड़ा हुआ हो, अध्ययन से जुड़ा हो, ठीक है, तो किसी एक को छोड़ के। कहता है पहला ऑप्शन बच्चों की अस्मिता मतलब व्यक्तित्व का पोषण करने में। दूसरा कह रहा है वास्तविक अवलोकन के स्थान पर पाठ्य पुस्तकीय ज्ञान की श्रेष्ठता को स्वीकार करना। तीसरा कह रहा है यहाँ पर पाठ्य पाठ्य वस्तुओं और संदर्भ की बहुलता को बढ़ावा देना। और फोर्थ कह रहा है आलोचनात्मक चिंतन और समस्या समाधान के लिए क्षमता संवर्धन करने के लिए। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। आप वीडियो पॉज करके आंसर दीजिएगा, ठीक है, और देखिएगा पंद्रह में कितना सही हो रहा, हम, हम पंद्रह पंद्रह करके कर रहे हैं क्वेश्चन हम लोगों ने, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा सिवाय एक को छोड़ करके। देखिए ऑप्शन एलिमिनेट करेंगे तो ये तो सही बात है, हम उसको आलोचनात्मक चिंतन समस्या समाधान के लिए तैयार करते हैं, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये गलत हो गया है, ठीक है। बहुलता को, अच्छा पहला बोल रहा अस्मिता का भी पोषण करेंगे तो ये भी गलत है। वास्तविक जीवन के स्थान पर पाठ्य पुस्तक ज्ञान की श्रेष्ठता, देखिए ऑप्शन नंबर टू ना ये नहीं होना चाहिए। हम वास्तविक जीवन के स्थान पर क्या पाठ्य पुस्तक पर श्रेष्ठता डालेंगे, हम तो रियल लाइफ से उसको जोड़ेंगे ना, है ना। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर टू। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है आज का, कह रहा है महेश कक्षा चार के शिक्षक है, वे वृक्ष संरक्षण की अवधारणा पर शिक्षार्थियों को संवेदनशील बनाने के लिए योजना बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक गतिविधि इस उद्देश्य के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होगी? मतलब वही है वृक्षारोपण, घुमाया हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर में मैंने करवाया है, रिपीट हुआ क्वेश्चन, खाली थोड़ा सा टर्म चेंज कर दिया जाता है, टॉपिक यही रहता है वृक्ष संरक्षण, ठीक है। कह रहा है यहाँ पर आपसे एक महेश नाम का टीचर है, वो वृक्ष संरक्षण के बारे में पढ़ाना चाह रहे हैं अपने बच्चों को। अब इसके लिए सर्वाधिक उपयुक्त उद्देश्य क्या होगा? चार ऑप्शन है। पहला कहता है एक पौधे को अपनाने और उसका पोषण करने के लिए प्रत्येक शिक्षार्थियों की अभिप्रेरित करना। दूसरा कह रहा पोस्टर प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए शिक्षार्थियों को प्रोत्साहित करना। तीसरा कह रहा है समूह चर्चा के लिए शिक्षार्थियों के समूह बनाना। और फोर्थ कह रहा है वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन करना। जल्दी से बेस्ट ऑप्शन देखिएगा, ऐसे सभी ऑप्शन सही होते हैं, याद रखिएगा, कभी-कभी शायद ही कोई एलिमिनेट करते हैं, बट चारों ऑप्शन सही होते हैं। हमें बेस्ट का ढूंढना, हमें बेस्ट ढूंढना होता है। देखिए क्या होगा, पहला ऑप्शन है ना सही जा रहा है, वो एक पौधे को अपनाएंगे, उसके पोषण करेंगे, उसके बारे में। अब पोषण से संबंधित आपका एक्टिविटी आ जाएगा, कैसे उसे रखना है, कितना धूप देना है, कितने पानी देना है, कौन सा मिट्टी लगेगा, कौन सा मौसम में होगा, कैसे उसे संभालना है, कब पानी देना है, कब रखना है, कब धूप देना है, कब छाँव, पोषण में ये सब, सब कुछ आ जाएगा। और उससे अभिप्रेरित भी बच्चे होंगे, यहाँ पे अभिप्रेरणा भी है, वो मोटिवेट भी होंगे इसके संदर्भ में, वो क्लियर है। वीडियो नहीं ना कट रहा है, नहीं कटेगा यार, चलो आगे बढ़ते हैं। 64 क्या कहता है आज का फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है पर्यावरण अध्ययन में बच्चे शिल्पकला और चित्रकला को समूह में सीखना विशेष रूप से पसंद करते हैं। मतलब कह रहा है पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत शिल्पकला और चित्रकला को साथ में इंक्लूड करके सीखना पसंद करते हैं, पढ़ना पसंद करते हैं। ठीक है, अब पूछ रहा है क्यों, क्योंकि चार वाक्य दिया हुआ है, आपको इसके सही विकल्प को चुनना है। ठीक है, चार वाक्य क्या है देखते हैं। पहला कहा है, पहला कहता है यहां पर यह सहपाठी अधिगम को बढ़ावा देता है। दूसरा कह रहा है यह सामाजिक अधिगम को बेहतर बनाता है। तीसरा कह रहा है जब बच्चों की सृजनात्मकता की प्रशंसा की जाती है तो वे खुश होते हैं और वो उसके प्रति प्रेरित भी होते हैं। और अंतिम कह रहा है यह कक्षा में अनुशासन को बढ़ाता है। जल्दी से बताइए कौन सा सही होगा। ऑप्शन में आप देख लीजिए क्या है, सेंटेंस हमें चुनना है, उसके आधार पर हम आंसर करेंगे। देखिए एक आंसर कैंसिल हो रहा, ऑप्शन डी नहीं होना चाहिए। अनुशासन का मैटर नहीं करता है, लेकिन बेस्ट ऑप्शन हमारा ए बी सी सही जा रहा है, सब मिलकर के काम करेगा, प्रोजेक्ट वर्क बच्चे करेंगे, अच्छा होगा, सामाजिक अधिगम भी वो सीखेंगे, मिलकर काम करेंगे, सोशल बनेंगे वो, वाइगोत्स्की सर का मैटर भी आएगा वहां पर, फिर आएगा सृजनात्मक क्रिएटिविटी भी आएगा जब मिलकर काम करेंगे। ठीक है, तो इसके क्या होगा, ऑप्शन दो नंबर सही है, ए बी सी सही होगा। आगे चलते हैं, पांचवा नंबर क्या कह रहा है, प्रयोग करना, प्रयोग करना आकलन का एक संकेतक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रयोग करने संबंधी संकेतक का आकलन करने का सबसे उपयुक्त तरीका है? मतलब यहां पर प्रयोग करना है हमें, एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंटेशन है यहां पर, तो उसका संकेतक पूछा है जो सबसे उपयुक्त हो आकलन के लिए। क्या होगा? सृजनात्मक लेखन में ऐसा हो सकता है, निर्देशन में हो सकता है, हस्तपरक गतिविधि में होगा या चित्र पठन में होगा। प्रयोग करना, एक्सपेरिमेंट।
जल्दी से बताइए क्या होगा। अभी मैं खड़ा होकर पढ़ा रहा हूं, पता नहीं क्यों। <laughs> चलिए कोई बात नहीं, ठीक है। टेबल को थोड़ा ऊंचा कर लिया, फोल्डिंग का सिस्टम है, ऊंचा कर लिया हूँ, वहीं कर रहा हूँ काम, ठीक है। दिन भर बैठे बैठे पढ़ना पढ़ाना परेशान है ना। चलिए इसका आंसर क्या होगा? बेस्ट ऑप्शन जाना है। एक्सपेरिमेंट जब हम करेंगे ना तो हमारा हैंड्स ऑन एक्टिविटी अच्छा होता है, जब हम खुद अपने हाथ से करते हैं। हाथ से मतलब उसमें भी इन्वॉल्व होते हैं, मैटर में इन्वॉल्व होते हैं, प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व होते हैं, खुलकर करते हैं, क्रिएटिविटी दिखाते हैं, अपने विचार करते हैं, मूर्त से अमूर्त की ओर जाने का कोशिश करते हैं। क्लियर है? तो यही ऑप्शन सही जा रहा है। 66 क्या कहता है? यहाँ पर बड़े बड़े सवाल हैं, मैं सोचा था छोटा करके खत्म जल्दी करूँ, देखिए कोई बात नहीं। कह रहा है प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षार्थियों के पास अनेक प्रकरणों में अनेक वैकल्पिक अवधारणाएं होती हैं, जैसे सजीव, निर्जीव, जल चक्र, पौधे आदि। इन वैकल्पिक अवधारणाओं के स्रोत हो सकते हैं। देखिए यहाँ पर कह रहा है हमारे पाठ्यक्रम में या हमारे आसपास में सब कुछ है, जैसे कि यहाँ पर सजीव, निर्जीव, जल चक्र, पौधे, ये सभी हैं, ठीक है। अब इसका स्रोत पूछा है, ये कहाँ हमें मिलेंगे। फिर से उसी तरह चार आपको दिया गया है वाक्य के रूप में, आपको उससे सही करना है, कौन सा सही होगा हमें सही बताना है। क्लियर है? तो जल्दी से हम देखते हैं। पहला कह रहा है परिवार और समुदाय, दूसरा कह रहा है पाठ्य पुस्तकें एवं अन्य पुस्तकें, तीसरा कह रहा है शिक्षक, चौथा कह रहा है कहानियां एवं कविताएं। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। एक मिनट, सजीव, निर्जीव, जल चक्र और पौधे। चलिए क्या होगा इसका आंसर? देखिए इसका आंसर, इसका आंसर मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर फोर जाना चाहिए। शिक्षक क्या स्रोत, एक मिनट, वैकल्पिक अवधारणाओं का स्रोत, इसमें सभी मैं जाऊंगा, ये भी जाएगा। क्यों? शिक्षक भी कहीं ना कहीं उसके मतलब एक उदाहरण देने के लिए खड़े होते हैं ना, ऑब्जेक्ट लेने के लिए, लेकिन नहीं, शिक्षक नहीं जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर ही मैं जाऊंगा, ठीक है। इसका ऑप्शन में मैं फोर जाऊंगा, ए बी डी, सी नहीं जाऊंगा मैं, शिक्षक, ठीक है। स्रोत क्या है? सजीव, निर्जीव, जल चक्र, पौधे, पर्यावरण समुदाय में हमें मिलता है, पाठ्य पुस्तकों में हमको इसके बारे में जानकारी मिलती है, कहानियां कविताओं में हमें जल चक्र, पेड़ पौधे, मौसम के बारे में, बारिश के बारे में सब कुछ मिलती है जानकारी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 66, यदि इससे संबंधित कोई भी और कंटेंट होगा तो मैं जरूर इस पर और भी डिस्कशन कर दूंगा, डोंट वरी, उसके लिए एकदम चिंता, चिंता मत करिएगा आप लोग। आगे चलते हैं, 67 क्या कहता है, कह रहा है यहाँ पर कांच के जार तथा बोतलों को उनमें से अचार भरने से पूर्व सूर्य की धूप में अच्छी तरह सुखाया जाता है, ऐसा क्यों?
क्यों ऐसा किया जाता है? पहला ऑप्शन कहता है उनमें से धूल को हटाने के लिए, दूसरा कह रहा है नमी को पूर्णतः हटाने के लिए, तीसरा कह रहा है अचार को स्वादिष्ट बनाने के लिए, और फोर्थ कह रहा है, अंतिम बोल रहा है उनके तापमान में वृद्धि करने के लिए। तापमान में वृद्धि। चलिए क्या होगा इसका आंसर जल्दी बताइए। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक शेयर कमेंट अभी कर दीजिए। चैनल पर नए तो अभी भी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। चलिए इसका आंसर होगा इसके पूर्णतः नमी को हटाने के लिए, ताकि अचार खराब ना हो इन फ्यूचर, क्योंकि अचार हम लोग क्या करते हैं, कंटेन करके रखते हैं ना, संभाल के रखते हैं आगे वाले टाइम, आने वाले टाइम के लिए। चलिए अब कह रहा है 68 कह रहा है यहाँ पर, मतलब सोच रहा था जल्दी खत्म करने के लिए छोटे सवाल और बड़े आ रहे हैं, कोई बात नहीं। कह रहा है यहाँ पर और मिक्स है, स्टैटिक क्वेश्चन भी और पेडागोजिकल कंटेंट भी यहाँ पर दिया हुआ है। चलिए क्या कहना है, रेनू की दादी उसे एक सूखा कुआँ दिखाते हुए बताती है कि 15 से 20 वर्ष पहले कुएँ में पानी था, लेकिन अब यह पूर्णतः सूख गया है। कुएँ में पानी सूखने का या के क्या कारण हो सकता है या हो सकते हैं। पहले उसकी दादी बताती है कि यहाँ पर एक कुआँ था, ये मतलब, मतलब ये कुआँ है, ठीक है। अब पहले आज से 10-15 साल पहले, 15-20 साल पहले इसमें पानी हुआ करता था, बट अब ये सूख गया है। उसका कारण हमसे पूछ रहा है ऐसा आखिर क्यों हुआ है, ठीक है। तो पहला बोल रहा है यहाँ पर, पहला सेंटेंस, फिर हमें उसमें क्या सुनना है, अच्छा चुनना है हमें, ठीक है। पहला कह रहा है पेड़ों, कुएँ तथा उसके आसपास के स्थान की मिट्टी को अब सीमेंट से ढक दिया गया है। दूसरा कह रहा है आसपास के इलाके में बहुत सारे बोरिंग पंप लग गए। तीसरा कह रहा है प्रत्येक व्यक्ति के घर में अब नल होने के कारण कोई भी कुएँ का प्रयोग नहीं करता। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। <coughs> सॉरी, देखिए यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन में जाऊँ तो ऑप्शन नंबर ए और बी जाएगा, ठीक है। ए बी सी तीनों भी हम लोग ले सकते थे, लेकिन यहाँ पर सी ऑप्शन नहीं दिया है ए बी के साथ में, लेकिन ए और बी दिया हुआ है, इसलिए हम ऑप्शन ए और बी जाएँगे। पेड़ और कुएँ के आसपास में क्या है, जमीन को सीमेंट से ढक दिया गया ताकि उससे क्या होता है, जो रेन वाला पानी जो होता है ना, वो जमीन के अंदर सोख नहीं पाता है, वो वापस बह जाता है। क्लियर है, बात समझ में आया। और दूसरा यहाँ पर कह रहा है आसपास के इलाकों में बोरिंग पंप ज़्यादा होने के कारण में कुएँ सूख जाते हैं। आप लोगों के घर में होगा तो आप लोगों को पता होगा, मेरे घर का ही पुराना प्रॉब्लम है, एक बात मैं बताता हूँ, मेरे घर का मोटर का बहुत बड़ा इशू है, हर महीने इशू होता रहता है यही पानी के कारण। क्या करूँ, शहर का ये कंडीशन हो रखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है 69 बगुला भैंस पर बैठता है क्योंकि, क्यों बैठता है भाई? बगुला मनोरंजन, मनोरंजन के लिए भैंस पर बैठता है, डांस करता है वहां। भैंस बगुले को एक स्थान से दूसरे स्थान तक आने जाने में मदद करता है, हैं, बड़ा मजेदार है भाई। तीसरा कह रहा है बगुला भैंस को डरा, डराना चाहता है। फोर्थ कह रहा है बगुला तथा भैंस में सहजीवी का संबंध है, सहजीवी का संबंध है। आंसर बताइए क्या होगा इसका आंसर।
देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, सजीव का संबंध है। वहां पर एक साइकिल चलता है, जीवन चक्र चलता है। उस भैंस के ऊपर में जो भी कीटे उटे होते हैं, कीड़े मकोड़े, उसको बगला वो खाता है, ठीक है। इससे क्या होता है, पूरा मतलब भैंस का भी सफाई होता है बॉडी का, है, और वो भी खुश होता है, उसको भी भोजन मिल जाता है। चलिए आगे चलते हैं। सेवेंटी क्या कह रहा है, कहता है निम्नलिखित में से जड़ का कौन सा कार्य पौधे के लिए नहीं है। अब जड़ का कौन सा कार्य पौधे के लिए नहीं है वो हमें बताना। पहला कह रहा है ह्यूमस उपलब्ध कराना, दूसरा कह रहा है पौधे को सहारा देना, तीसरा कह रहा है जल तथा खनिजों का अवशोषण करना, और चौथा कह रहा है भोजन भंडारण संचारित करना। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए। देखिए इसका आंसर होना चाहिए भोजन, भोजन संचित करना। भोजन संचित कर-, करने का काम जड़ का जनरली नहीं होता है, ठीक है, हर पेड़ का नहीं होता है, ठीक है। वो लोग क्या करते हैं, तनी में होते हैं, वाटर उसके ऑब्जर्व होते हैं, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस प्लांट पर होते हैं। समझ में आ गया, क्लियर है। आगे चलते हैं, plant I mean sorry photosynthesis process के पत्तों के द्वारा होते हैं, क्लियर है, ग्लूकोज वो बनाते हैं। आगे चलते हैं, क्या कह रहा है यहाँ पर 71 कह रहा है कर्णम म-, अ, मल्लेश्वरी के बारे में आपको, उम, सवाल पूछा है। अब इसमें सही कथन बताना है क्या है इसके बारे में। पहला कह रहा है वह अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त वेट लिफ्टर है, दूसरा कह रहा है वह कर्नाटक की है, तीसरा कह रहा है उसने अपने नाम बहुत से रिकॉर्ड बनाए हैं, वह 130 किलो तक का भार उठा सकती है। फोर्थ कह रहा है जब वह 12 वर्ष की थी तभी से वह भार उठाने का अभ्यास करने लगी थी। जल्दी से बताइए कौन कौन सही होगा। देखिए इसका आंसर होना चाहिए, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। वो वेट लिफ्टर है, सही बात है, 130 केजी का उठाती है, सही बात है। उसकी और तीन बहनों हैं, बहनें हैं, वो भी अब यही प्रैक्टिस करती है। इंटरनेशनल लेवल पर बहुत सारे ख्याति भी उसके हैं। 12 वर्ष की थी तभी से वो काम कर रही है। लेकिन ये गलती क्या है, यहाँ कर्नाटक दे दिया, वो आंध्र प्रदेश की है, याद रखिएगा ये कहाँ है, आंध्र प्रदेश की है। तो option number A C D, A C D जहां भी मिले ए सी डी पहला में है। तो आगे अब हम बढ़ेंगे, क्लियर है। आगे चलते हैं, 72 क्या कह रहा है, सीढ़ीदार कुएं अथवा बावली, अच्छा बावली इसको हम लोग इंग्लिश में लिखते हैं, ठीक है, बावली यहाँ पर, हाँ बावली दिया हुआ है, ठीक है, बावली, ठीक है। तो से संबंधित निम्नलिखित कथन दिए गए हैं। अब इनमें से कौन सा सही है हमें फिर से सही बताना है, ठीक है। चलिए क्या कह रहा है, वे जल भंडारण तथा जल संरक्षण की पारंपरिक व्यवस्था है। दूसरा कह रहा है सामुदायिक स्रोत के रूप में उनका प्रयोग होता है। तीसरा कह रहा है उनका निर्माण मुख्यतः वर्षा रहित राज्यों में होता है। और फोर्थ कह रहा है उनमें केवल सु संदूषित संदूषित जल होता है, संदूषित जल। वाह, चलिए आंसर बताइए क्या सही होगा इसमें, कौन कौन सा सही होगा, फिर हम लोग ऑप्शन की ओर भागते हैं, मतलब चलते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहली बात ये सही है, ये पारंपरिक विधि है जल संरक्षण का, भंडारण का। दूसरा कह रहा है समुदाय के लिए यूज होता है, वो पूरे गांव के लिए होता है, पूरे बस्ती के लिए होते थे, ठीक है। ये खास करके जहाँ पर पानी बहुत कम होता है, बारिश जहाँ कम होती है, उसके लिए सेव करने के लिए इसका निर्माण किया जाता था। असंदूषित केवल ये वर्ड ऐड कर दिया ना, ये गड़बड़ कर दिया है ना, तो डी नहीं होगा। ए बी सी जहां होगा उसे आंसर करेंगे, ए बी सी ऑप्शन एक में है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है सेवेंटी थ्री वर्ली का एक पारंपरिक कला है, ये वर्ली कहाँ है ये पूछा गया है। अभी मैंने ये मारा था वापस, कहाँ चला गया, महाराष्ट्र में। वर्ली का है महाराष्ट्र में, लड्डू सा सवाल था। आगे चलते हैं, तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य पूछा गया, जल्दी से बताइए क्या है, केरल, गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटक, गोवा, कर्नाटक, केरल और केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। जल्दी से आंसर बताइए क्या होगा, एलिमिनेट करते हैं सबसे पहले, ठीक है। देखिए गुजरात तो होगा नहीं भाई, गुजरात आप मैप ऐसे ड्रॉ करिए ना, ऐसे गुजरात आपका यहाँ पर है, महाराष्ट्र आपका इधर है, समझ में आ गया, गोवा आपका यहाँ है, तो गोवा गुजरात तो उधर ही ऐसे ही कैंसिल हो गया, तो गोवा जहाँ मिले, गुजरात जहाँ मिले आप उसे कैंसिल करेंगे, क्लियर है। गोवा मिल गया मुझे, Kerala, Karnataka, Andhra Pradesh, option number four, समझ में आ गया। ये सब मैप एक बार आप देख लीजिएगा, समुद्र से सटे हुए सब राज्य जो है। आज का आखिरी क्वेश्चन क्या कहता है, कह रहे हैं यहाँ पर निम्नलिखित में से किसकी सुनने में शक्ति इतनी तीक्ष्ण होती है कि वह वायु से पत्तों के हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर के चलने की ध्वनि में अंतर कर सकता है। लाजवाब सवाल है। चलिए क्या है, गिद्ध है वो, रेशम कीड़ा है, कुत्ता है या बाघ है, जल्दी से बताइए क्या होगा। आंसर सीधा सीधा है भाई, बाघ है। उसके जो विस्कर होते हैं ना, वो विस्कर ऐसे करके जो निकले हुए होते हैं ना, वो इतना सेंसिटिव होता है कि पत्तियों का हिल हिल कर उसके वेव बन के आते हैं ना एयर के, जो एयर का जो मोशन मॉलिक्यूल्स होता है ना, उसके जो विस्कर्स में टकराते हैं ना, वो समझ जाता है कि किसके द्वारा हो रहा है, हवा से हो रहा है या किसी जानवर ने किया है, ये किसके द्वारा हो रहा है, वो सब कुछ सरसराहट हर चीज़ वो रीड कर लेता है अपने सिर्फ मूछ से। क्लियर है। चलिए वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। फिर अभी इतना ही रखता हूँ, फिर मैं कल लेकर आऊँगा। तो घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, बड़ों से आशीर्वाद लेते रहिएगा, छोटों को प्यार देते रहिएगा और शेयर जरूर करिए, उन लोगों तक पहुंचे जिसे खास ये जरूरत है, ठीक है। अब कोई भी दिक्कत होगा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबका लिंक दे दिया हूं, आप जाकर ज्वाइन कर लीजिए। अब पीडीएफ में Telegram पर अब मैं दे दिया करूंगा। एक बात और मैं बोलना भूल गया, अब से मैं अपने लेक्चर्स को ऑडियो में भी भेज दिया करूंगा ग्रुप में, ऑडियो में, ताकि पीडीएफ आपके पास मोबाइल में रहे। मोबाइल फ्लाइट मोड में भी करके आप ऑडियो सुनोगे तो आपका रिवीजन हो जाए जल्दी से जल्दी। क्लियर है? ऑडियो में दे दूंगा ताकि रिवीजन में हो जाए। वीडियो में बहुत लोगों का दिक्कत होता है। एक नया पैटर्न मैंने सोचा ऐसा करने से बेटर होगा, कुछ ऑप्शन बच्चों के लिए राहत मिलेगा थोड़ा। चलिए ठीक है, चलिए फिर थैंक यू वेरी मच। घर पे रहिएगा, ठीक है, और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा सर। Thank you very much.